हेलो एवरीवन, आप सभी का Cheezy Code में स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग कुछ बिल्ट इन कंपोजेबल्स के बारे में बात करेंगे। लास्ट वीडियो में हमने इस Text composable के बारे में बात करी थी, जिसमें ये जो Text प्रॉपर्टी हमारी, ये हमारी रिक्वायर्ड प्रॉपर्टी है। इसके अंदर हमारे पास कुछ और भी प्रॉपर्टीज़ हैं, तो इनको वन बाय वन देखते हैं। कुछ हमारे पास और भी बिल्ट इन कंपोजेबल्स हैं, तो उसके बारे में भी बात करेंगे। तो शुरू करते हैं। तो अगर मैं इस Text पे कंट्रोल क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे इसके अंदर ये सारी प्रॉपर्टीज़ हैं जिनका हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो इनमें से कुछ लगा के देखते हैं। तो यहाँ पे मैं इस प्रीव्यू function के अंदर चेंजेस करूँगा जिससे हम लोग इसको देख भी पाएँ। तो इसके अंदर हमारे पास एक प्रॉपर्टी है, ऑल्दो ये हमारे function के आर्ग्यूमेंट्स हैं जो हम लोग इसको पास कर रहे हैं, बट मैं यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ बोल रहा हूँ जिससे आप इसको रिलेट कर पाएँ। तो यहाँ पे अगर मैं लिखता हूँ फॉन्ट स्टाइल, तो इस तरीके से हम लोग इसको फॉन्ट स्टाइल दे सकते हैं। तो इसके अंदर हमारे पास दो वैल्यूज़ हैं, एक हमारे पास इटैलिक की है और एक हमारे पास नॉर्मल की है। तो अगर यहाँ पे मैं इटैलिक सेलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पे आप इसका प्रीव्यू देख पाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा इटैलिक हो चुका है। तो यहाँ पे मैं इसको नई लाइन पे मूव कर देता हूँ और यहाँ पे मैं प्रेस करूँगा ऑल्ट कंट्रोल एल, तो ये हमारा फॉर्मेट हो जाएगा। उसके बाद इसके अंदर हमारे पास और भी प्रॉपर्टीज़ है, जैसे हमारे पास एक फॉन्ट वेट की प्रॉपर्टी है कि अगर मुझे इसको बोल्ड करना है तो उसके अंदर हमारे पास एक प्रॉपर्टी है फॉन्ट वेट के नाम से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास सारे ऑप्शंस आ रहे हैं। तो ये जनरली जितने भी आपके फॉन्ट्स होते हैं उसके अंदर हमारे पास ये ऑप्शंस होते हैं कि आपको सेमी बोल्ड करना है, थिन करना है, रेगुलर करना है, नॉर्मल करना है, तो उसके लिए हमारे पास ऑप्शंस होते हैं। तो उसी के थ्रू ये प्रॉपर्टीज़ आ रही है हमारे पास। तो अभी के लिए यहाँ पे एक्स्ट्रा बोल्ड सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पे हमारे पास कलर वाला ऑप्शन है। अगर मुझे कुछ कलर देना है अपने Text को तो इस तरीके से मैं इसको कलर भी पास कर सकता हूँ। तो यहाँ पे आप देखेंगे कलर्स के अंदर हमारे पास कुछ बिल्ट इन कलर्स हैं, उनका हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे अभी के लिए रेड सेलेक्ट कर लेते हैं। बट एक पॉइंट आप यहाँ पे नोटिस करेंगे कि ये जो हमारे पास कलर्स आ रहे हैं ये हमारे Compose वाले पैकेज से आ रहे हैं। ये जो हमारे पास कलर वाली क्लास है ये हमारे पास एंड्रॉइड डॉट ग्राफिक्स के अंदर भी अवेलेबल है, बट यहाँ पे जो हम लोग कलर्स यूज़ करेंगे वो इस Compose पैकेज से आने चाहिए। तो मेक श्योर करें कि सही इंपोर्ट करें। तो यहाँ पे मैं कलर्स डॉट रेड सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद हमारे पास एक और प्रॉपर्टी यहाँ पे फॉन्ट साइज़ के लिए, अगर मुझे अपने Text को साइज़ करना है तो मैं इसकी मदद से कर पाऊँगा। तो अभी के लिए यहाँ पे छत्तीस ले लेते हैं। अब बात आती है कि यहाँ पे यूनिट क्या होगी। तो अगर मैं इसको व्यू सिस्टम से रिलेट करूँ तो व्यूज़ में हमारे पास डीपी होता था और एसपी होता था। डीपी जो था हमारा वो हम लोग विड्थ और हाइट के लिए देते थे, या मार्जिन और पैडिंग में भी हम लोग डीपी का यूज़ करते थे, और Text के लिए हम लोग यूज़ करते थे एसपी का। तो सेम वही चीज़ है यहाँ पे। यहाँ पे हम लोग Text को साइज़ कर रहे हैं तो जो हमारी यूनिट होगी वो एसपी होगी, और अगर हम लोग विड्थ और हाइट में यूज़ करेंगे तो वहाँ पे हम लोग डीपी का यूज़ करेंगे। तो देखते हैं इसमें यूनिट कैसे देते हैं। तो यहाँ पे मैं डॉट लगाऊंगा और यहाँ पे पास करूँगा एसपी। तो इस तरीके से हम लोग इसमें यूनिट पास करते हैं। इसको इंपोर्ट कर लेते हैं यहाँ पे। तो मेक श्योर करें कि फॉन्ट के लिए आप एसपी का यूज़ करें और बाकी सारी चीज़ों के लिए आप डीपी का यूज़ करेंगे। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पे यूनिट पास करते हैं। इसके अंदर हमारे पास और भी प्रॉपर्टीज़ हैं, जैसे हमारे पास एक Text अलाइन वाली प्रॉपर्टी है कि अगर मुझे इसको सेंटर करना है, राइट में करना है, जस्टिफाई करना है, तो उसके लिए हमारे पास ये Text अलाइन वाली प्रॉपर्टी है, तो इसका हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा Text अलाइन। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सारे ऑप्शन आ रहे हैं मेरे पास। तो अगर मैं इसको राइट कर देता हूँ तो ये हमारा राइट में खिसक जाएगा। ऑल्दो ये क्लियरली विजिबल नहीं होगा, बट यहाँ पे आप थोड़ा सा डिफरेंस नोटिस कर पाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से हमारा ये प्रीव्यू रेंडर हो रहा है।
तो आई होप आपको ये सेंस बना रहा होगा किस तरीके से हम लोग अपने कंपोजेबल्स को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो अगर मैं इस पर कंट्रोल क्लिक करता हूँ तो ये सारे ऑप्शन है हमारे पास जिनका हम लोग यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि हमारे पास मैक्स लाइन वाला फीचर है इसमें आप मैक्सिमम लाइन्स कितनी देना चाहते हैं। फॉन्ट फैमिली का भी हमारे पास एक फीचर है। तो इस तरीके से आप इनके डिफरेंट आर्गूमेंट्स का यूज़ कर सकते हैं अपने कंपोजेबल्स को कस्टमाइज़ करने के लिए। तो आगे बढ़ते हैं और कोई और composable देखते हैं। तो इसको यहाँ से मैं रिमूव कर देता हूँ। तो नेक्स्ट जो हम बात करेंगे वो Image composable के बारे में बात करेंगे। जब भी हमें कोई Image रेंडर करनी होगी तो यहाँ पे हम लोग Image composable का यूज़ करेंगे। तो सिंपल ही तरीका है, यहाँ पे मैं इस Image function को कॉल करूँगा जो कि हमारा एक composable है। अब इसके अंदर हमारे पास दो पैरामीटर्स हैं जो रिक्वायर्ड हैं। पहला हमारा पेंटर का ऑब्जेक्ट है जो हमारी Image को पेंट करेगा। उसके बाद हमारे पास ये कंटेंट डिस्क्रिप्शन वाला पैरामीटर है। तो कंटेंट डिस्क्रिप्शन में हम लोग Image के बारे में बताते हैं कि Image किस तरीके की है। तो ये एक्सेसिबिलिटी के लिए है, जो विजुअली इम्पेयर्ड लोग होते हैं वो Image को इसी तरीके से पढ़ते हैं। तो यहाँ पे हम लोग एक डिस्क्रिप्शन पास करेंगे। तो यहाँ पे मैं अभी के लिए पास कर देता हूँ डमी Image. उसके बाद ये जो पेंटर वाला आर्गूमेंट है उसमें हमें ये बताना होगा कि हमारे को ड्रॉबल फोल्डर में से कौन सी Image रेंडर करानी है। तो ड्रॉबल फोल्डर से Image को एक्सेस करने के लिए हमारे पास ये function है पेंटर रिसोर्स, तो इसका हम लोग यूज़ करेंगे और इसके अंदर मुझे आईडी पास करनी होगी। तो यहाँ पे मैं आईडी पास कर देता हूँ आर डॉट ड्रॉबल डॉट। तो अभी के लिए इसके अंदर एक Image ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ये दो इमेजेस ऐड करी हैं, तो देखते हैं इसको किस तरीके से एक्सेस करेंगे। तो यहाँ पे मैं लगाता हूँ ड्रॉबल डॉट हार्ट। तो यहाँ पे आप देखेंगे हमारी Image रेंडर हो जाएगी। तो कभी-कभी ये जो प्रीव्यूज़ है हमारे, ये हमारे को एरर देते हैं। तो सिंपल सोल्यूशन ये है कि आप अपने प्रोजेक्ट को बिल्ड कर लो, उसके बाद आपके प्रीव्यू function काम करने लग जाएंगे। तो यहाँ पे आप आउटपुट देख सकते हैं, इस तरीके से हमारी ये Image डिस्प्ले हो रही है। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास और भी ऑप्शन हैं, उसका हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास एक कलर फिल्टर वाला ऑप्शन है, इसका हम लोग यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ कलर फिल्टर, और यहाँ पे हमारे पास एक टिंट वाला मेथड है। अगर मुझे Image को टिंट करना है किसी पर्टिकुलर कलर से तो उसका हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो अभी के लिए यहाँ पे मैं पास कर देता हूँ कलर डॉट ब्लू। तो ये जो हमारा लाल कलर वाला दिल है वो ब्लू कलर का हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं दोबारा से रेंडर इशूज़ पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे बिल्ड एंड रिफ्रेश पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे आप आउटपुट देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास एक और पैरामीटर है कंटेंट स्केल का। तो जिस तरीके से हमारे पास व्यू सिस्टम में कंटेंट स्केल की प्रॉपर्टी थी कि हम लोग Image को स्केल कर रहे थे, सेम वही प्रॉपर्टी यहाँ पे भी है हमारे पास। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वाले ऑप्शन है हमारे पास। तो अभी के लिए यहाँ पे क्रॉप वाला ऑप्शन यूज़ कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप आउटपुट देख सकते हैं, इस तरीके से हमारी Image जो है वो क्रॉप हो चुकी है। तो इस तरीके से हम लोग इस Image composable का यूज़ करते हैं जब भी हमें कोई Image रेंडर करनी होगी। अब यहाँ पे भी वही चीज़ है कि अगर हमें एक पर्टिकुलर यूआरएल के थ्रू Image को रेंडर कराना है तो उसके लिए हमारे पास थर्ड पार्टी लाइब्रेरीज हैं। तो यहाँ पे भी हमारे पास कुछ थर्ड पार्टी लाइब्रेरीज हैं जो हमारे को composable प्रोवाइड करती हैं और यूआरएल के बेसिस पे हमारी Image को रेंडर करती हैं। तो उसके बारे में आगे बात करेंगे जब एक प्रोजेक्ट का Example लेंगे। तो इसको भी यहाँ से मैं रिमूव कर देता हूँ और अपना नेक्स्ट composable देखते हैं, Button composable. तो यहाँ पे आप देखेंगे हमारे पास एक और composable है Button के नाम से। अब बटन्स जो है वो जनरली क्लिक के लिए यूज़ होते हैं कि बंदा उस पर क्लिक करेगा और उसके बेसिस पे हम लोग कुछ एक्शन परफॉर्म करेंगे। तो ये जो ऑन क्लिक वाली प्रॉपर्टी है हमारी, ये हमारी रिक्वायर्ड पैरामीटर है। तो अभी के लिए इस टू do को यहाँ से मैं रिमूव कर देता हूँ। अब यहाँ पे आप देखेंगे इस Button के बाद हमारे पास एक ब्रेसेस भी है, मतलब ये हमारे पास एक लैम्डा है जो हमारा कंटेंट एक्सेप्ट करेगा। तो अगर मैं इस पर कंट्रोल क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे इस Button के अंदर हमारे पास जो लास्ट प्रॉपर्टी है वो हमारा कंटेंट है कि इस Button के अंदर मुझे रेंडर क्या कराना है। तो जो भी मुझे रेंडर कराना होगा वो मैं इस कंटेंट के अंदर पास कर सकता हूँ। अभी जो कंटेंट है हमारा वो एक composable एक्सपेक्ट करता है। तो composable के अंदर आप कोई भी composable का यूज़ कर सकते हैं। तो इसको एक Example से समझते हैं, ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। अब सपोज़ यहाँ पे मुझे Text रेंडर कराना है तो यहाँ पे मैं लिखूंगा Text. तो ये हमारा सिंपल Text वाला composable है और यहाँ पे मैं अभी लिख देता हूँ हेलो। तो ये हमारे लिए एक Button रेंडर करेगा जिसके अंदर हमारे पास Text आएगा हेलो। तो यहाँ पे आप आउटपुट देख सकते हैं, इस तरीके से हमारा ये Button रेंडर हो रहा है। अब इस प्रीव्यू के अंदर हमारे पास एक और फंक्शनैलिटी भी है। यहाँ पे हमारे पास एक ऑप्शन है इंटरैक्टिव मोड का। तो अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो आप इसके साथ इंटरेक्ट कर पाएंगे। तो अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे मटीरियल डिज़ाइन वाला जो रिपल इफेक्ट है वो यहाँ पे आ रहा है। तो दोबारा क्लिक करता हूँ एक बारी, तो इस तरीके से हमारा ये Button काम कर रहा है। तो I hope आपको ये क्लियर हो रहा होगा। अब सपोज़ मुझे इसके साथ साथ यहाँ पे Image भी रेंडर करानी है, मतलब Button के कंटेंट के अंदर हमें Image भी रेंडर करानी है और अपना Text व्यू भी रेंडर कराना है। तो वो कैसे करेंगे? तो ये वही Example है जो मैंने लास्ट वीडियो में लिया था कि मुझे Text भी रेंडर करना है और Image भी रेंडर करनी है। तो बेसिकली यहाँ पे हम लोग Compose कर रहे हैं, जो भी फंक्शनैलिटी मुझे चाहिए उसको मैं उठा के ला रहा हूँ और अपने Button के अंदर फिट कर रहा हूँ कि भैया इस Button के अंदर मुझे Image भी दिखानी है और Text भी दिखाना है। तो वो चीज़ यहाँ पे इसलिए पॉसिबल है क्योंकि यहाँ पे हम लोग कॉम्पोजिशन का यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम लोग इसको बता रहे हैं कि इस Button के अंदर आपको ये दोनों चीज़ें रखनी है। तो अभी के लिए यहाँ पे मैं Image पास कर देता हूँ और यहाँ पे पेंटर रिसोर्स में देते हैं R dot drawable dot arrow, content में यहाँ पे डमी पास कर देते हैं। तो देखते हैं इसका क्या प्रीव्यू आएगा। तो यहाँ पे आप आउटपुट देख सकते हैं, इस Button कंटेंट के अंदर हमारे पास यहाँ पे Text भी आ रहा है और Image भी आ रही है। तो इस तरीके से यहाँ पे हम लोग चीज़ों को Compose करते हैं, जो भी रिक्वायर्ड फंक्शनैलिटी है उसके अकॉर्डिंग अपना composable डिफाइन करेंगे और उसको पास कर देंगे। आगे बढ़ते हैं। उसके बाद ये जो हमारा ऑन क्लिक वाला आर्ग्यूमेंट है इसके अंदर हमें एक लैम्डा पास करना है। जो भी मुझे इसके क्लिक पे एग्जीक्यूट करना होगा कोड वो मैं इस लैम्डा के अंदर पास करूँगा। तो इसके अंदर कैसे कोड लिखना है उसके बारे में आगे बात करेंगे, बट इस तरीके से हम लोग अपने Button composable का यूज़ करते हैं। जिस तरीके से हमारे पास Text के अंदर डिफरेंट parameters हैं, यहाँ पे भी हमारे पास डिफरेंट parameters हैं इस Button को कस्टमाइज़ करने के लिए। तो यहाँ पे हमारे पास एक और आर्गूमेंट है कलर्स का, जिससे हम लोग अपने Button को कलर कर पाएंगे। तो यहाँ पे हमारे पास ये डिफ़ॉल्ट कलर्स हैं, इसका हम लोग यूज़ करेंगे। और यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन है Button कलर्स का, तो इसका हम लोग यूज़ करेंगे। अब इसके अंदर भी हम लोग प्रॉपर्टीज़ पास कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं पास करूँगा कंटेंट कलर, जो भी मेरा Text का कलर है, मतलब उसके अंदर जो Text डिस्प्ले हो रहा है उसका जो कलर है वो हम यहाँ से डिफाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सेलेक्ट करूँगा कलर डॉट वाइट, और सिमिलरली यहाँ पे हम लोग इसका बैकग्राउंड कलर भी डिफाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पे अभी के लिए लेते हैं कलर डॉट ब्लैक। तो यहाँ पे आप आउटपुट देख सकते हैं, जो हमारा Text था उसका कलर वाइट आ रहा है और ये जो हमारा Button है उसका बैकग्राउंड कलर जो है हमारा ब्लैक है। तो इस तरीके से आप इन parameters का यूज़ करके इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं। सिमिलरली यहाँ पे हमारे पास एक और पैरामीटर भी है इनेबल्ड का, तो यहाँ पे हम लोग ट्रू या फॉल्स सेट कर सकते हैं। तो अभी के लिए यहाँ पे इसको फॉल्स सेट कर देते हैं, तो ये जो हमारा Button है वो डिसेबल state में आएगा।
तो अगर मैं इसकी डॉक्यूमेंटेशन पे जाता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास डिफरेंट पैरामीटर्स हैं जिसके बेसिस पे हम लोग इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास शेप का ऑप्शन है, एलिवेशन का ऑप्शन है। यहाँ पे अगर मुझे इसका बॉर्डर डिफाइन करना है तो यहाँ पे मैं बॉर्डर स्ट्रोक डिफाइन कर सकता हूँ। तो इस तरीके से हम लोग इसके अंदर डिफरेंट parameters पास करेंगे और उसके बेसिस पे इसको कस्टमाइज़ करेंगे। तो I hope आपको एसेंस समझ में आ गया होगा किस तरीके से हम लोग कंपोजेबल्स को कस्टमाइज़ करते हैं। तो वापस एक बार चलते हैं अपनी मेन एक्टिविटी पे। तो आगे बढ़ते हैं और एक और composable के बारे में बात करते हैं। अब सपोज़ मुझे कोई Text इनपुट में लेना है तो उसके लिए भी हमारे पास एक composable है जो कि हमारे लिए एक TextField रेंडर करेगा। तो हमारे composable का नाम है TextField, तो इसका हम लोग यूज़ करेंगे। ऑल्दो इसके अंदर हमारे पास ये दो प्रॉपर्टीज़ हैं, वैल्यू और ऑन वैल्यू चेंज। तो इसके बारे में आगे बात करेंगे, बट अभी के लिए यहाँ पे मैं कुछ हार्ड कोडेड वैल्यूज़ पास कर देता हूँ। हेलो CheezyCode. और ये जो हमारा ऑन वैल्यू चेंज वाला पैरामीटर है, यहाँ पे हमें एक लैम्डा पास करना होगा। तो अभी के लिए यहाँ पे एक एम्प्टी लैम्डा पास कर देते हैं। तो बेसिकली होगा क्या, ये हमारे लिए एक TextField रेंडर करेगा जिसमें हमारे पास वैल्यू होगी हेलो CheezyCode. और ये जो हमारा ऑन वैल्यू चेंज वाला function है, जैसे ही हमारे इस TextField में कुछ चेंजेस होंगे तो हमारा ये वाला मेथड कॉल होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से हमारा ये प्रीव्यू रेंडर हो रहा है। तो अगर मैं इसका इंटरेक्टिव मोड ओपन करता हूँ और अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा एक कर्सर डिस्प्ले हो रहा है। दैट मीन्स ये हमारी TextField है। तो इसको फॉर्मेट कर लेते हैं। सिमिलरली इसके अंदर हमारे पास एक लेबल प्रॉपर्टी है जो हमारा एक composable एक्सपेक्ट करती है। तो यहाँ पे मैं composable पास कर सकता हूँ। अगर मुझे इसके ऊपर एक लेबल दिखाना है कि ये जो TextField है वो किस लिए यूज़ होगी, तो यहाँ पे मैं एक Text composable यूज़ कर लेता हूँ और यहाँ पे लिख देते हैं एंटर मैसेज। तो यहाँ पे आप इसका प्रीव्यू देख सकते हैं, इस तरीके से हमारा ये लेबल डिस्प्ले हो रहा है। इसके बाद हमारे पास यहाँ पे एक प्लेस होल्डर वाली प्रॉपर्टी भी है। अगर मुझे इस TextField के अंदर एक प्लेस होल्डर स्टोर कराना है और ये भी हमारा एक composable एक्सपेक्ट करता है, तो अगर मैं इस पर कंट्रोल क्लिक करता हूँ तो ये सारी प्रॉपर्टीज़ हैं इसके अंदर। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं प्लेस होल्डर जो है हमारा वो composable एक्सपेक्ट कर रहा है। यहाँ पे मैं composable पास कर सकता हूँ अपनी TextField के अंदर, कोई भी composable रेंडर करा सकता हूँ। सिमिलरली लेबल के अंदर भी हमारे पास एक composable है कि अगर मुझे कुछ फैंसी सा अपना लेबल डिस्प्ले कराना है तो मैं उस composable की मदद से उसको रेंडर करा पाऊँगा। तो इस तरीके से हमारे पास डिफरेंट parameters हैं जिसके बेसिस पे मैं इसको कस्टमाइज़ कर सकता हूँ। तो TextField के ऊपर थोड़ा सा और बात करते हैं, क्योंकि इसके अंदर हमारे पास state का इन्वॉल्वमेंट भी होता है। तो state के बारे में आगे डिटेल में डिस्कशन करेंगे, उसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो होगा। बट अभी के लिए देखते हैं, एक छोटा सा ओवरव्यू देखते हैं कि किस तरीके से हम लोग state का यूज़ करते हैं TextFields के साथ। तो यहाँ पे मैं एक function क्रिएट करता हूँ Text इनपुट के नाम से, और ये हमारा एक composable होगा। तो इस तरीके से मैं इसको एनोटेट कर देता हूँ। तो कोड लिखने से पहले यहाँ पे थोड़ा सा डिटोर लेते हैं। तो मैंने बताया था कि Compose में जितनी भी हमारी यूआई होती है वो डेटा के बेसिस पे क्रिएट होती है। आप इसको डेटा इनपुट में देंगे, उसके बेसिस पे वो आपकी यूआई जनरेट कर देगा। तो यहाँ पे हमारे पास डिफरेंट functions होते हैं, उन functions को हम लोग कॉल करते हैं मल्टीपल टाइम्स और उसके बेसिस पे हमारी यूआई क्रिएट होती है। अब इस डेटा में कुछ भी चेंज होता है तो वो क्या करेगा, दोबारा से इन functions को कॉल करेगा नए डेटा के साथ और आपकी नई यूआई अपडेट कर देगा। तो इस तरीके से हमारी साइकिल चलती है। तो इसी के अंदर हमारे पास इनिशियल कॉम्पोजिशन होता है और recomposition होता है। इनिशियल कॉम्पोजिशन में क्या होगा, फर्स्ट टाइम जब आपके ये functions कॉल होंगे तो उसको कहेंगे इनिशियल कॉम्पोजिशन। अब बार बार उन functions को वो कॉल करेगा तो उसको कहेंगे रिकॉम्पोजिशंस।
तो recomposition इसलिए कॉल होता है कि आपकी यूआई को अपडेट करना होता है क्योंकि आपका डेटा चेंज हो चुका है। तो इसको एक Image की फॉर्म में समझते हैं, ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। तो ये हमारा एक Text Composable है। जो भी मैं इसको डेटा पास करूँगा, ये डेटा मेरा कुछ भी हो सकता है, जो भी मैं इसको डेटा पास करूँगा उसके बेसिस पे मेरी यूआई जनरेट हो जाएगी। तो अगर मैं इसको हेलो देता हूँ, मतलब इस डेटा की वैल्यू मेरी अगर हेलो होगी तो हमारे लिए एक लेबल प्रिंट कर देगा हेलो के नाम से। अगर मैं इस function को दोबारा से कॉल करता हूँ डिफरेंट डेटा के साथ, तो हमारा लेबल जो है वो अपडेट हो जाएगा। तो Compose यूआई कैसे जनरेट करता है, वो हमारे इन functions को कॉल करता है डिफरेंट डेटा के साथ। ये हमारे composable functions हैं, उसको वो डिफरेंट डेटा पास करेगा। जैसे जैसे उस डेटा में चेंजेस होते रहेंगे वो हमारे इस function को दोबारा दोबारा कॉल करता रहेगा। पहले उसने हेलो के साथ कॉल किया तो आपका हेलो हो गया। अब सपोज इस डेटा में कुछ चेंजेस हो जाते हैं, मतलब ये हेलो जो है वो CheezyCode में रिप्लेस हो जाता है, तो वो लेबल अपडेट कर देगा CheezyCode से, तो हमारी यूआई पे CheezyCode आ जाएगा। तो इस तरीके से Compose हमारी यूआई को अपडेट करता है। तो ये तो हो गई पहली चीज़। तो Compose जो है हमारा वो पूरा डेटा ड्रिवन है, जो आप डेटा दोगे उसके बेसिस पे यूआई जनरेट हो जाएगी। अब दूसरी चीज़ होती है आपके इवेंट्स। अब यूज़र कुछ एक्शन परफॉर्म करेगा, मतलब Button पे क्लिक करेगा या चेक बॉक्स पे क्लिक करेगा, या आपके पास एक Text इनपुट फील्ड है उसमें वो Text टाइप करेगा, तो ये सारे आपके इवेंट्स हो गए। तो इन इवेंट्स पे हम लोग क्या करते हैं, rather than updating the UI, मतलब हम लोग यूआई को खुद से अपडेट नहीं करते, हम अपनी state को चेंज कर देते हैं, मतलब इस डेटा को चेंज कर देंगे। अब जैसे ही डेटा चेंज होगा तो हमारी यूआई जो है वो ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाएगी। तो सारा काम हमें डेटा से ही करना है। हमारे पास डेटा आएगा उसके बेसिस पे यूआई जनरेट हो जाएगी। यूज़र कुछ एक्शन परफॉर्म करेगा, मतलब कुछ इवेंट जनरेट होंगे, तो हम लोग उस डेटा को अपडेट कर देंगे। तो इस डेटा को हम लोग state कहते हैं। तो I hope आपको ये सेंस बना रहा होगा। तो सिंपल कॉन्सेप्ट है, जितना भी काम हम करेंगे वो इस डेटा के साथ करेंगे। यूज़र कुछ एक्शन परफॉर्म करेगा तो हम लोग इस डेटा में अपडेट कर देंगे। जैसे इस डेटा में अपडेट होगा तो हमारी ये function दोबारा से कॉल हो जाएंगे और हमारी यूआई अपडेट हो जाएगी। हम लोग यूआई खुद से जाके अपडेट नहीं करेंगे कि भैया इस विजिट को पकड़ लाओ, इसका डेटा अपडेट करना है मुझे, या दूसरी विजिट को पकड़ लाओ, इसका डेटा मुझे अपडेट करना है। तो ये हम लोग इम्पेरेटिव काम नहीं करेंगे। हम लोग क्या करेंगे, अपने डेटा को अपडेट करते रहेंगे। कोई भी इवेंट होगा हम डेटा को अपडेट कर देंगे। तो उससे क्या होगा, एक यूनिवर्सल सोर्स ऑफ ट्रूथ हो जाएगा हमारा डेटा। सब चीज़ें उस डेटा से ही ड्राइव होंगी, आपकी पूरी यूआई जो है वो उस डेटा से ही ड्राइव होगी। तो इस तरीके से ये Compose काम करता है। Compose क्या, जितने भी आपके रिएक्टिव फ्रेमवर्क्स हैं, चाहे आपकी रिएक्ट हो गई, स्विफ्ट हो गई, सब इसी तरीके से आपकी यूआई जनरेट करते हैं। तो एक बार इसको कोड के थ्रू भी समझते हैं, ज़्यादा क्लैरिटी आएगी। तो इस Text इनपुट के लिए मैं ये TextField वाला composable ही कॉल करूँगा। तो इसको कॉपी कर लेते हैं यहाँ से और इसको यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ। और ये जो प्लेस होल्डर वाली लाइन है इसको अभी के लिए रिमूव कर देते हैं और इसके ऑन वैल्यू चेंज में एक लॉग स्टेटमेंट ऐड कर देते हैं। और यहाँ पे जो हमारे पास वैल्यू आएगी वो इट के अंदर आएगी, क्योंकि हमारे पास एक लैम्डा है जिसमें हमारे को स्ट्रिंग मिल रही है। जो भी वैल्यू चेंज होगी वो हमारे इस वेरिएबल के अंदर आ जाएगी। तो अपनी ऐप को रन करके देखते हैं, देखते हैं इसका क्या बिहेवियर होगा। तो मैं इस composable को यहाँ से कॉल कर देता हूँ।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी ऐप रन हो चुकी है और यहाँ पे हमारे पास ये जो TextField थी उसके अंदर हेलो CheezyCode था, तो वही यहाँ पे आ रहा है। अब सपोज़ यहाँ पे मैं कुछ टाइप करता हूँ, तो सपोज़ मैंने एस प्रेस किया, तो यहाँ पे आप देखेंगे हमारे पास हेलो चीज़ी कोड्स लिखा आ रहा है पहले, और उसके बाद तुरंत ही हमारे पास लिखा आ रहा है हेलो CheezyCode. दोबारा से चेंज करता हूँ, यहाँ पे मैं डी प्रेस करता हूँ इस बारी, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास लिखा है हेलो चीज़ी कोडेड, और उसके जस्ट तुरंत बाद ही हमारे पास जो वैल्यू लिखी आ रही है वो हेलो CheezyCode लिखी आ रही है। तो ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि यहाँ पे जो हमने वैल्यू डिफाइन करी है वो डिफाइन करी है हेलो CheezyCode. हम इस composable को बता रहे हैं कि भैया जो तेरी वैल्यू है ना वो हेलो CheezyCode है, इसके अलावा तू कुछ और रेंडर मत करियो। इवन इफ यूज़र जो है वो ट्राई कर रहा है इसको अपडेट करने के लिए, बट जो तेरे को वैल्यू मेंटेन करनी है वो हेलो CheezyCode ही करनी है। तो अगर मैं यहाँ पे कुछ टाइप भी कर रहा हूँ, जैसे यहाँ पे मैं मल्टीपल कैरेक्टर्स टाइप करता हूँ, बट ये हमारा अपडेट नहीं होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैं की प्रेस कर रहा हूँ, बट ये जो वैल्यू प्रिंट कर रहा है वो हेलो CheezyCode ही कर रहा है। तो अगर मुझे इस TextField की यूआई को अपडेट करना है तो ये जो हमारे पास वैल्यू वाला पैरामीटर है इसमें कुछ चेंजेस करने होंगे। यहाँ पे मुझे कोई डायनेमिक बिहेवियर चाहिए, मतलब मुझे एक ऐसा वेरिएबल चाहिए जैसे उसमें मैं कुछ चेंजेस करूँ तो हमारा ये function जो है दोबारा से कॉल हो जाए और हमारी यूआई जो है वो अपडेट हो जाए। अभी के लिए क्या हो रहा है, ये मैंने हार्ड कोड कर दी है कि भैया तेरा काम जो है वो इस वैल्यू को दिखाना है। अब अगर मुझे यहाँ पे कोई डायनेमिक बिहेवियर चाहिए कि भैया जैसे यूज़र कुछ टाइप कर रहा है तो वो भी अपडेट होता रहना चाहिए, जो कि एक नॉर्मल बिहेवियर होता है, तो उसके लिए मुझे कोई वेरिएबल डिफाइन करना पड़ेगा। और वो जो वेरिएबल होगा मेरा वो एक खास वेरिएबल होगा कि उस वेरिएबल में कुछ भी चेंज होता है तो ये वाला function मेरा दोबारा से कॉल हो जाए उस अपडेटेड वैल्यू के साथ। तो सिंपल कॉन्सेप्ट है, यहाँ पे मैं एक वेरिएबल डिफाइन करूँगा state के नाम से, और इस तरीके से हम लोग एक वेरिएबल डिफाइन करेंगे MutableStateOf, और यहाँ पे मैं अभी के लिए एम्प्टी स्ट्रिंग पास कर रहा हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ कि जो इनिशियली हमारी वैल्यू हो वो हमारी एम्प्टी स्ट्रिंग हो। तो यहाँ पे मैं इसको रिप्लेस कर देता हूँ और यहाँ पे लिख देता हूँ state डॉट वैल्यू। तो जो भी वैल्यू हमारी state के अंदर पड़ी होगी वो हमारे इस TextField के अंदर रेंडर हो जाएगी। और इस ऑन वैल्यू चेंज के अंदर हम लोग क्या करेंगे, अपनी state की वैल्यू को अपडेट कर देंगे। तो यहाँ पे मैं इट पास कर दूंगा इसमें। तो बेसिकली होगा क्या, यहाँ पे आपने एक state डिफाइन करी है, उसके बेसिस पे आपने ये TextField रेंडर कराया है, जो भी इसके अंदर वैल्यू होगी उसको वो रेंडर कर देगा। जैसे यूज़र कुछ एक्शन परफॉर्म करेगा, मतलब इवेंट्स परफॉर्म करेगा, तो आप अपनी यूआई को अपडेट नहीं कर रहे हो डायरेक्टली, आप अपनी state को अपडेट कर रहे हो कि भैया मेरी जो state की वैल्यू है ना उसको अपडेट कर दे जो भी यूज़र ने टाइप किया है। अब इससे होगा क्या, आपकी state अपडेट हो जाएगी। जैसी आपकी state अपडेट होगी तो इस composable का ये वाला जो पोर्शन है आपका वो अपडेट हो जाएगा। तो I hope आपको ये सेंस बना रहा होगा। तो अगर इसे सिंपल शब्दों में बोलूँ, जितना भी काम कर रहे हो आप अपनी state को अपडेट करने के लिए कर रहे हो। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं मुझे एरर दे रहा है, तो अगर मैं इस पर होवर करता हूँ तो ये मुझे बता रहा है कि भैया आपने एक state का ऑब्जेक्ट बनाया है जिसमें आपने Remember का यूज़ नहीं किया है। तो ये Remember क्या है, तो Remember के बारे में आगे डिटेल में बात करेंगे, बट अभी के लिए आप मान सकते हैं क्योंकि हमारा एक composable है, मतलब ये Compose का function है जो कि Compose जो है वो बार बार कॉल कर सकता है। मतलब ये एक बार भी कॉल कर सकता है, दो बार भी कॉल कर सकता है, तीन बार भी कॉल कर सकता है, ये जितनी मर्जी बार चाहे उसको कॉल कर सकता है। तो अगर ये function मेरा बार बार कॉल होता रहेगा तो इस state के अंदर जो वैल्यू होगी वो ओवरराइट होती रहेगी इस इनिशियल वैल्यू से।
तो Example लेते हैं। तो सबसे पहली बार कॉल हुआ ये, तो सबसे पहली बार कॉल होगा तो हमारी वैल्यू क्या होगी, एम्प्टी स्ट्रिंग। तो state के अंदर हो जाएगी एम्प्टी स्ट्रिंग और उसके बेसिस पे हमारी यूआई रेंडर हो जाएगी। अब सपोज यहाँ पे यूजर ने कुछ टाइप कर दिया तो हमने क्या किया है, state को अपडेट किया है। तो state के अंदर सपोज अभी वैल्यू पड़ी हुई है CheezyCode, यहाँ पे वैल्यू पड़ी हुई है CheezyCode. अब सपोज कोई ऐसा इवेंट हुआ जिसकी वजह से मुझे ये function जो है वो दोबारा कॉल करना पड़ गया। अब ये मेरे composable functions है तो वो बार बार कॉल हो सकते हैं डिफरेंट डेटा के साथ। तो सपोज Compose ने चाहा, मतलब Compose फ्रेमवर्क ने चाहा कि भैया मुझे इस function को दोबारा कॉल करना पड़ेगा। अगर अब वो दोबारा कॉल कर देगा तो ये जो मेरी state की वैल्यू है वो रीसेट हो जाएगी इस इनिशियल वैल्यू से। हमारी इनिशियल वैल्यू क्या है, एम्प्टी स्ट्रिंग। तो ये जो हमारा CheezyCode था जो इसके अंदर पड़ा हुआ था वो लॉस्ट हो जाएगा। तो मैं उसे कह रहा हूँ कि भैया जो मेरी लास्ट वैल्यू थी ना उसको Remember करके रखी हो, उसको याद करके रखी हो। तो उसके लिए हमारे पास एक function है यहाँ पे Remember के नाम से। तो इस तरीके से हम यहाँ पे Remember कॉल करेंगे और यहाँ पे मैं इसको इंपोर्ट कर लेता हूँ। तो इस केस में Compose क्या करेगा, जब भी नेक्स्ट टाइम वो इस function को कॉल करेगा तो हमारी वैल्यू को वो याद करके रखेगा कि भैया आपने लास्ट टाइम CheezyCode रखा हुआ था इस state के अंदर, तो वही मुझे स्टोर करके रखना है। क्योंकि Compose में क्या होता है, हमारे functions जो है वो बार बार कॉल हो सकते हैं। तो सपोज़ ये पहली बार कॉल हुआ तो उसने state को याद करके रख लिया। अब कुछ इवेंट होता है तो ये वाला function मेरा दोबारा से कॉल होता है, क्योंकि ये composable function है, दोबारा से कॉल हो सकता है, मतलब recomposition के टाइम दोबारा से कॉल हो सकता है। तो जितनी बार भी ये Compose होगा तो वो अपनी जो लास्ट state है उसको याद करके रखेगा। तो इस तरीके से हमारे ये Text इनपुट काम करता है। I know थोड़ा सा पेचीदा है, बट अगर आप इसको ध्यान से समझेंगे तो क्लियर हो जाएगा। एक बार इसको रन करते हैं तो यहाँ पे हमारी ऐप रन हो चुकी है और हमारी जो करंट वैल्यू है वो एम्प्टी स्ट्रिंग है, तो यहाँ पे हमारे पास एम्प्टी वैल्यू आ रही है। अब अगर मैं इस पर टाइप करता हूँ तो हमारा ईजिली टाइप हो पाएगा। तो ये इसलिए हो पा रहा है क्योंकि हमने state वैल्यू मेंटेन करी है। तो कोशिश करें इस पोर्शन को दोबारा से सुनने की, ये आपको सेंस बनाएगा। इसमें सिर्फ इतना सा लॉजिक है कि जितना भी डेटा है मेरा वो मुझे state के अंदर मेंटेन करना है। मेरी यूआई जो है वो state पे डिपेंडेंट है। कोई भी इवेंट होगा तो मैं अपनी state को अपडेट करूँगा। तो आज की वीडियो को यहीं पे रोकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें। अगर अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।
ये लैंग्वेज भी सीख लो, वो लैंग्वेज भी सीख लो, जीवन एक रेस है, ऊपर चढ़ना सीख लो, हो जाए जब सब कुछ घुट घुट मरना सीख लो, उठा के बस्ता नाप के रास्ता, हर कोई चला है आईटी में, IT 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 में, IT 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 IT.